7.3 पादप उतकों का ओलोकन इन क्रिया कलापों को करने के दौरान आप चित्र साथ की मदद लें क्रिया कलाप 4 7.3.1 त्वचिय उतक, डर्मल टीशूज पौधों में त्वचिय उतक का ओलोकन करने के लिए हम ये क्रिया कलाप करते हैं इसके लिए हमें रियो की पत्ती, सुक्ष्म दर्श्री, कवर स्लिप, स्लाइड आदि की आवशकता होगी रियो की पत्ती को दबाव लगा कर इस तरह तोड़ें कि पत्ती की निचली सतह की जिली अलग निकल आए इस जिली को स्लाइड पर रखें और एक भूंद पानी डाल कर कवर स्लिप से ढग दें इसका सुक्ष्म दर्श्री से ओलोकन करें और इसका चित्र अपनी कौपी में बनाएं ओलोकन के लिए आप चित्र दस की मदद ले सकते हैं अपने ओलोकनों में कोशिकाओं की व्यवस्था और संरचना के बारे में विस्तार से लिखें क्या आपको क्लोरोप्लास्ट युक्त कोशिकाएं दिखाई दी? दिये गे चित्र की मदद से बताएं कि इन्हें क्या कहते हैं सुक्ष्मिदर्शी में जो कोशिकाएं आपको दिखाई दे रही हैं वे पौधों की सबसे बाहरी परत बाहे त्वचा या त्वचिय उतक है जन्तुओं की त्वचा की तरह इसका भी प्रमुप कार्य रक्षा करना है अतह इसकी कोशिकाएं आपस में सटी हुई होती हैं जैसा की आपने अपने अलोकन में भी देखा होगा इनके बीच अंतर कोशिकिय इस्थान नहीं होते प्रायाह शुष्क इस्थानों पर मिलने वाले पौधों को यह सूखने से बचाती है जलिय पौधों में मोम जैसी प्रतिरोधी सतह बनाती हैं स्लाइड में आपको कोशिकाओं से अलग अन्य प्रकार की रचनाएं भी दिखाई दी होंगी इन्हें रंद्र कहते हैं रंद्र को दो व्रिक के आकार की कोशिकाएं घेरे होती हैं ये रक्षी कोशिकाएं कहलाती हैं ये कोशिकाएं वायू मंडल से अहवा का आदान प्रदान करने के लिए सहायक हैं वाश्पुत सर्जन वाश्प के रूप में पानी का पौधों से निकलना की क्रिया भी रंद्रों के द्वारा होती है निर्देश इस क्रिया कलाप के लिए आप अन्यम मासल पत्तियों का भी उप्योग कर सकते हैं इस स्थिती में अधिक स्पष्ट अलोकन के लिए पत्ति की जिल्ली को लाल स्याही, आलता या सेफ्रेनिंसे अभिरंजित करना पड़ेगा